फिफ्थ क्लास आपको जैसे पता ही है, हमारा चैप्टर चल रहा था कबीर दोहावली। कुछ दोहों के बारे में हमने कल जाना, बाकी के दोहों के बारे में हम आज जानेंगे। तन का बैरी कोई नहीं, जो मन शीतल होए, तू आपा को डारी दे, दया करे सब कोई। तन का बैरी बैरी मीन्स दुश्मन, आपा मीन्स गुस्सा, डारी मीन्स त्याग दे। तो इसका कबीरदास जिसमें कहते हैं कि तन का बैरी कोई नहीं, हमारे मन का, हमारे तन का, हमारे शरीर का कोई भी दुश्मन नहीं रहेगा। जो मन शीतल होए, अगर हमारा मन शीतल है, शांत है, तू आपा को डारी दे, दया करे सब कोई। तू गुस्से को त्याग दे और सब पर दया कर। कहने का भाव ये है कि अगर हम अपने अंदर के जो गुस्सा है उसको त्याग दें, सब पर दया करें, तो हमारे शरीर का कोई भी बैरी, कोई भी हमारा दुश्मन नहीं रहेगा। कबीर यह मन लालची, समझे नहीं गंवार, भजन करन को आलसी, खाने को तैयार। कबीरदास जी कहते कि हमारा मन क्या है, लालची है, लालच करता है, समझे नहीं गवार, हमारा मन समझता नहीं है, अनपढ़ है, गवार है। भजन करन को आलसी, खाने को तैयार। अगर हम उसे कहते हैं कि भगवान का सुमिरन कर, भगवान का भजन कर, तो वो क्या है, उसे आलस आता है, वो उस काम को नहीं करता, लेकिन खाने को क्या है, वो जल्दी से तैयार हो जाता है। भाव यह है कहने का कि हमारा मन जो है बहुत लालची है, इधर उधर की बातों में भटकता है, हमारा बात मन जो है वो किसी भी बात को नहीं समझता कि भगवान का भजन सुमिरन करे। भजन सुमिरन को करने के नाम पर तो उसे आलस आता है, जबकि कुछ भी खाने को वो फटाफट जल्दी से तैयार हो जाता है। मन के बहुतक रंग हैं, छिन छिन बदले सोए, एक रंग में जो रहे ऐसा बिरला कोई। बहुतक यानी कि बहुत सारे, अनेक, छिन छिन पल पल, एक एक मिनट जो बोलते हैं बदलता है, उसको बोलते हैं छिन छिन बदले, एक एक मिनट में बदलता है, एक एक क्षण में बदलता है। एक रंग में जो रहे ऐसा बिरला कोई। बिरला यानी कि कोई सौ लोगों में एक ही जो ऐसा व्यक्ति होता है अलग, उसे बोलते हैं बिरला। तो वो कहते हैं कि मन के बहुतक रंग हैं, हमारे मन के बहुत से रंग हैं। आपने देखा होगा कभी हमारा मन करता है कि हम ये खाएं, कभी करता है वो खाएं, कभी कहते हैं हम वहाँ घूमने जाएं, कभी कहता है हम यह पहने, कभी कहता है हमें गाड़ी चाहिए। तो हमारा मन क्या है, बहुत से रंग हैं हमारे मन के, मतलब वो पल पल में बदलता रहता है। छिन छिन बदले सोए, पल पल में बदलता रहता है। एक रंग में जो रहे ऐसा बिरला कोई। ऐसा बिरला कोई व्यक्ति होता है जो सिर्फ एक ही रंग में रंगा रहता है, यानी भगवान की भक्ति में लीन रहता है। ऐसा बिरला, ऐसा अनोखा कोई एक ही व्यक्ति होता है।
साहब से सब होत हैं बंदे ते कुछ नाही, राही ते पर्वत करे पर्वत राही माही। साहब से यहाँ मतलब है ईश्वर से, ईश्वर से सब कुछ होता है, बंदे से कुछ भी नहीं होता। यानी भगवान जो है वो सब कर सकता है, लेकिन इंसान कुछ भी नहीं कर सकता। वो चाहे तो राही को पर्वत बना दे, चाहे पर्वत को राही। भगवान छोटे से लेकर बड़ा कुछ भी कर सकता है, चाहे तो राई छोटी सी चीज़ को पहाड़ बना दे और चाहे पहाड़ जितनी चीज़ को छोटा, यानी कि वो चाहे तो हमें बहुत बड़े बड़े कष्ट दे दे और चाहे हमारे कष्ट को बिल्कुल ही छोटा सा बना के उसको ख़त्म कर दे। तो भगवान सब कुछ कर सकता है, इंसान कुछ भी नहीं कर सकता। राही ते पर्वत करे पर्वत राही माही, चाहे वो राई से पर्वत बना दे और चाहे वो राई को पर्वत और चाहे पर्वत से राई। अंतर्यामी एक है तू आत्म के आधार, जो तुम छोड़ो हाथ तो कौन उतारे पार। वो क्या कह रहे हैं?